こんにちは。
Yo anime lovers, I know I am late but Munna कल से मेरा बिल्कुल मन नहीं था वीडियो बनाने का एंड ज़बरदस्ती वीडियो बनाना हमारे उसूल के खिलाफ है। वेल, तुम चूतिए तो हो नहीं, तुमको पता है कि ये वीडियो 1024 पे है, चैप्टर 1024 पे, एंड क्या सेक्सी चैप्टर था भाई ये। यामाटो डार्लिंग को मेरी न्यू वाइफू बनने के लिए बस एक और चैप्टर में बैड एस दिखना है, फिर तो रॉबिन और यामाटो का फुल लड़ाई बाजी होगा मेरे दिल में जगह बनाने के लिए। चलो मैं फुद्दू बातें बंद करता हूँ और मेन वीडियो स्टार्ट करता हूँ after this sexy intro. Let's begin. Chapter शुरू होता है सेकंड फ्लोर से। कुछ काइडो के टट्टे बेहोश होते हुए दिखते हैं। इस चीज़ से काइडो के ट्रूप्स पैनिक करने लगते हैं। एक काइडो का ट्रूप ये भी समझ जाता है कि ये कॉन्करर्स हाकी की वजह से हो रहा है। तभी ना एक सिलोएट दिखता है। सिलोएट मतलब जैसे काइडो का दिखा था ना हाइब्रिड फॉर्म का, क्लियर नहीं दिखता कुछ भी, वो वो सिलोएट फिर बोलता है कि अगर तुम लोग हाफ एच रिजोल्यूशन के साथ आओगे तो तुम लोग मेरे सामने टिक नहीं पाओगे। आफ्टर ऑल मैंने छः में से दो टोबी रोपोस को हराया है। मैं हूँ Usohachi the Niho hunter. Niho hunter मतलब टू टोबी रोपोस हंटर। और ये कोई और नहीं अपना चूतिया उसोप है जो कि एक मगरमच्छ पे बैठा हुआ है। मगरमच्छ वाले स्माइल फ्रूट वाले पे शायद बैठा हुआ है। काइडो के टट्टों की ये सुन के एकदम फट जाती है। उसोप ये भी बोलता है कि सरेंडर कर लो, फिर मैं तुम्हें अपने साइड आने दूंगा। अपने को स्पीड दिखती है, वो तामा की घोड़ी, उसके ऊपर नामी और ओतामा बैठे हुए दिखते हैं। स्पीड ना इस कॉन्करर्स हाकी वाली चीज़ को एक्सप्लेन करती है। स्पीड बोलती है कि ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि बिग मॉम सेम फ्लोर में फाइट कर रही है। ये जो काइडो के ट्रूप्स है ना, ये उसी कॉन्करर्स हाकी के रिलीज की वजह से नॉकआउट हो रहे हैं। सरप्राइजिंग बात यह है कि इस चीज़ से उसोप, नामी, स्पीड और तामा, इनको बिग मॉम के कॉन्करर्स हाकी से कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ रहा, लेकिन काइडो के टट्टे बेहोश हो जा रहे हैं। चूतिए साले। नामी फिर एक डेंडेन मुशी से फ्रैंकी को कॉल करके पूछती है कि तुझे पता है क्या कि लुफी का क्या हाल है अभी। फ्रैंकी जो कि राइट ब्रेन टावर में है बोलता है कि मुझे नहीं पता, आखिरी बार मैंने लूफी के बारे में मोमोनोस्के से सुना था वो अनाउंसमेंट के थ्रू। नामी फिर फ्रैंकी को बोलती है कि मैं शर्त ला के बोल सकती हूँ कि मोमो शिनोबू के साथ है, लेकिन शिनोबू से मैं कांटेक्ट नहीं कर पा रही। फ्रैंकी फिर बोलता है कि अगर कोई खबर नहीं है इसका मतलब ये कोई अच्छी खबर नहीं है। ऑफिशियल चैप्टर में यह हंड्रेड परसेंट चेंज होगा, देख लेना। नामी इस चीज़ को सुन के गुस्सा में बोलती है कि तू ऐसा बोल भी कैसे सकता है। फ्रैंकी फिर बोलता है कि अगर तेरा ऊपर में काम हो गया है तो मुझसे नीचे यहाँ आके मिल, मुझे नहीं पता क्या हो रहा है पर बहुत काइडो के ट्रूप्स लगातार कोशिश कर रहे हैं लाइव फ्लोर में घुसने की। फ्रैंकी फिर वहाँ पे लड़ते हुए हार्ट पायरेट्स के क्रू मेंबर्स को चिल्ला के बोलता है कि कोई भी काइडो के टट्टों को लाइव फ्लोर में घुसने नहीं देगा। जोरो और सांजी वहाँ पे ऑल स्टार्स माने किंग और क्वीन से लड़ रहे हैं, जिसको सुन के बेपो बोलता है कि हम लोग इक्वल के अलायंस में ही, या वो लड़ते लड़ते बोलता है तू हम लोग को ऑर्डर नहीं दे सकता। <laughs> लमाओ मेरे को लूफी और लॉ का रूफटॉप सीन याद आ गया। अब दिखता है अपने को थर्ड फ्लोर। थर्ड फ्लोर में याद है ना कि रॉबिन बीच मारिया से लड़ रही थी और हराई भी थी उसको, लेकिन बीच मारिया ने अपने स्पाइडर से पूरे फ्लोर में आग लगा दिया था। इसी चक्कर में ना थर्ड फ्लोर की हालत बहुत ख़राब दिखती है अपने को। हर जगह से थर्ड फ्लोर आग में लथपथ दिखता है एंड इस आग के बीच बहुत गिफ्टर्स और काइडो के टट्टे फंसे हुए हैं और एक दूसरे से लड़ रहे हैं। इसी खतरनाक आग में अपने को दिखता है अपने बोनी की चिब्रुक।
ब्रुक आहा करके चिल्लाता है और फिर बोलता है कि ऐसा लग रहा है कि मैं जल रहा हूँ। वेट, टेक्निकली इसका मतलब ये हुआ कि मैं क्रिमेट हो रहा हूँ। No wait, this doesn't count. यार ये चेंज होगा, देख लेना हंड्रेड परसेंट ऑफिशियल चैप्टर में। ब्रुक ऐसा इसलिए बोलता है क्योंकि उसके पिछवाड़े में आग लगा हुआ है एंड अनफॉर्चुनेटली वो उसको बुझा भी नहीं सकता क्योंकि उसके हाथ में अपनी नंबर वन वाइफू रॉबिन चुआन, जो कि बेहोश है अपने पिछले फाइट की वजह से। रॉबिन बेहोशी में भी मस्त स्माइल दे रही है, क्या सेक्सी दिख रही है भाई। It's like robin को टेंशन ही नहीं है किसी चीज़ का। बीच में ब्रुक को गिफ्टर्स भी दिखते हैं। गिफ्टर्स फिर पूछते हैं कि बोनेकिची-सान आप ठीक हो? तो ब्रुक बोलते हैं कि हम लोग यहाँ पे रुक नहीं सकते, मैं रॉबिन सान को जलने नहीं देगा, ये बता वॉर कैसे चल रहा है। जिस पे गिफ्टर रिप्लाई करके बोलते हैं कि हर जगह केओस है। केओस मतलब अफरा तफरी। अब अपने को दिखता है फोर्थ फ्लोर एंड अपने को किड पायरेट्स भी दिखते हैं। इस फ्लोर में ना जिम्बे भी रहता है। ब्रुक जिम्बे को डेंडेन मुशी से कॉल करके बोलता है कि जिम्बे सान यहाँ थर्ड फ्लोर खतरनाक वाले आग से भर गया है, टाइम रहने पे जल्दी यहाँ पे आ जाओ। जिम्बे फिर बोलता है कि क्या आग इतना फैल गया है और ये बता काइडो कहाँ है, क्या उसको अभी भी कोई रोक के रखा है? हाँ मुन्ना, तुम्हारी मोस्ट लाइकली फ्यूचर नाकामा उसको रोक के रखी है। लाइफ फ्लोर दिखता है जहाँ पे कावामात्सु और कुछ सामुराइज काइडो के टट्टों को काटते हुए दिखते हैं। इश, ये बहुत गंदा साउंड किया ना। कावामात्सु और कुछ सामुराइज काइडो के ट्रूप्स को काटते हुए दिखते हैं। सबको पता चल ही गया होगा कि इन लोग क्या कर रहे हैं। नीले बुड्ढे के कहने पे इन लोग किसी को भी जोरो सांजी किंग क्वीन के फाइट में इंटरफेयर करने नहीं दे रहे हैं। Keep going kappa. Now comes the most sexy part of this chapter, rooftop fight. Rooftop पे अभी भी काइडो और यामाटो अपने अपने हाइब्रिड फॉर्म में लड़ते हुए दिखते हैं। यामाटो हफ्ते हफ्ते काइडो पे नारिका बुरा नाम का अटैक करती है, जिसको काइडो इजीली डिफ्लेक्ट कर देता है। यामाटो हाफ तो रही है लेकिन वो बहुत इंजर्ड भी है। एक तो उसके शक्ल को देख के पता चल रहा है, ऊपर से खून टपकते हुए भी दिखता है यहाँ पे यामाटो का। ज़्यादा मूवमेंट की वजह से यामाटो का बहुत खून निकल रहा है। और बात करें काइडो की तो वो तो हंसते हुए दिख रहा है, उसको इतना फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है यामाटो के अटैक से। वो हंसते हंसते यामाटो पे कोंगो काबुरा अटैक करता है, जो कि नारी काबुरा का ही स्ट्रॉन्ग वर्जन है। यामाटो थोड़ी देर के लिए इसको टैंक करती है, लेकिन अटैक इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था कि यामाटो फेंका जाती है। यामाटो हफ्ते हफ्ते उठती है और हफ्ते हफ्ते बोलती है कि तू हमेशा मुझे मारने की कोशिश करता है। काइडो भोसड़ी का बोलता है कि हाँ तूने सही कहा, ये कोई छोटा मोटा फैमिली का लड़ाई नहीं है, अगर तुझे खुद को ओडेन बोलना है तो तुझे मेरे खिलाफ वॉर के लिए रेडी होना चाहिए यामाटो। यामाटो फिर चिल्ला के बोलती है कि क्या गलत है ओडेन को एडमायर करना। एक फ्लैशबैक दिखता है, ये फ्लैशबैक 20 साल पुराना है आफ्टर ओडेन्स डेथ। अपने को एक श्राइन दिखता है, काइडो को उसके ट्रूप्स रिपोर्ट करते कि ओनिहिमे एक हफ्ते से लगातार गुस्से में सीन क्रिएट कर रही है। ओनिहिमे यहाँ पे बेबी यामाटो को बोला गया है। ओनी मतलब डीमन राइट, ओनी गाशमा वाला ओनी, एंड हीमे मतलब प्रिंसेस, तो ओनी हीमे माने demon princess. Does that mean Kaido is a demon? Maybe. यहाँ पे baby Yamato I am Oden भी बोलती है एंड बेबी यामाटो दिखती है, कितनी प्यारी लग रही रे।
यामाटो का कपड़ा सेम ही है वाइट वाला और हॉर्न्स भी सेम है, बस बच्ची है और सर में उसके किसी ने पंच मारा है, सूजन हो रखा है सर में इसके और नाक वाक में भी लगा हुआ है यामाटो के। यामाटो फिर बोलती है कि मुझे इस चेन से निकालो daddy, I am Oden, Kozuki Oden. फिर हफ्ते हफ्ते भी यामाटो यही बोलती है कि मैं कोजुकी ओडेन हूँ। काइडो दिखता है हमेशा की तरह वो अनॉयड दिखता है और यामाटो के आजू बाजू बहुत सारे नॉक्ड काइडो के ट्रूप्स भी दिखते हैं। काइडो यामाटो से पूछता है कि यामाटो क्या ये तूने किया है? इस पैनल में ये भी दिखता है कि यामाटो को उस श्राइन से बांधा गया चेन से। यामाटो फिर बोलते हैं कि मुझे नहीं पता, ये सब लोग अचानक से गिर गए, मैं भूख से मर जाऊंगी, प्लीज़ मुझे खाना दो। काइडो फिर बोलते हैं कि कलर ऑफ सुप्रीम किंग, हाँ तेरे में पोटेंशियल है, लेकिन अगर तू खुद को बार बार ओडेन बोलेगी तो तुझे मरना होगा यामाटो। जिसको सुन के अपनी प्यारी आठ साल की यामाटो रोते रोते ई बोलती है। काइडो फिर बोलता है कि मैं तेरे को एक महीने इस केव में रखेगा ठंडा होने के लिए और अच्छे से चीज़ें वापस से सोचने के लिए। एक गुफा दिखता है अपने को। यामाटो इसको सुन के बोलती है कि एक महीने मैं इतना लंबे जी नहीं पाऊंगी और इस केव में तो वो वाइल्ड सामुराइज भी कैद है ना। काइडो के दो आदमी यामाटो को फिर केव के अंदर चेन से बांध देते हैं। यामाटो चिल्लाते चिल्लाते बोलते हैं कि आप मुझे ऐसी जगह में कैसे छोड़ सकते हो। वहाँ पे जो ऑलरेडी कैद तीन सामुराइज थे ना, उनको फिर काइडो बोलते हैं कि अगर तुम में से कोई भी सरेंडर कर देगा तो मैं उसको केव से बाहर निकाल दूंगा और अपने आर्मी में ज्वाइन करने का मौका दूंगा। उसके बाद काइडो बोलता है कि कितने दिनों से तुम लोगों ने खाना नहीं खाया है, आई सपोज मैं तुम लोग के लिए कुछ छोड़ के जा सकता हूँ, एक हिस्सा खाना का काफ़ी होगा और मुझे यकीन है कि तुम लोग को इसकी ज़रूरत पड़ेगी ये सेटल करने के लिए कि तुम लोग में से वो एक हिस्सा कौन खाएगा। काइडो कितना हरामी है वे और दिमाग वाला भी। काइडो ना पांच छह तलवार फेंक देता है वहाँ पे, ताकि उस तलवार को यूज़ करके इन लोग आपस में लड़ ले और डिसाइड कर ले कि ये एक आदमी के लायक खाना कौन खाएगा। इसको देख के यामाटो रोते रोते चिल्लाती है और बोलती है कि फादर ये लोग मुझसे बदला लेंगे क्योंकि मैं आपकी बेटी हूँ, मुझे मार दिया जाएगा। जिसको सुन के काइडो बोलता है कि लेकिन तूने तो बोला था ना कि तू ओडेन है। फिर अपने को अकेली यामाटो दिखती है। भूखी यामाटो ये सोचती है कि मैं ओडेन हूँ लेकिन मैं काइडो का बेटा भी हूँ, वो काइडो जिसने ओडेन को मारा है। ये सामुराइज एक ग्रज होल्ड करते होंगे काइडो के अगेंस्ट एंड ये शायद मुझे मार देंगे बदले के लिए। ये जो तीन सामुराइज थे ना, इनका ना बस सिलोएट ही दिखता है, एग्जैक्टली कैसे दिखते हैं ये वो नहीं दिखता। यामाटो ना भूख में सब सोच ही रही थी कि एक सामुराई वहाँ पे रखे हुए तलवार में से एक तलवार उठाता है। इसको देख के यामाटो डर जाती है। उसको लगता है कि वो सामुराई ये तलवार उठाया है बदला लेने के लिए, लेकिन वो सामुराई ना वहाँ पे एक आदमी का जो खाना था ना वो यामाटो को दे देता है और बोलता है कि इसको खाओ, एक सामुराई को कभी भूख नहीं लगती। यामाटो रोते रोते फिर बोलती है सच में, लेकिन मैं तो भूखी हूँ। यामाटो फिर सोचती है कि सामुराई कितने मस्त हैं, इनको सच में कभी भूख नहीं लगता। एक और सामुराई बोलता है कि खा लो, वैसे भी तुम एक काफ़ी खास फैमिली में पैदा हुए हो ना, यामाटो फिर खाना चालू करती है और वो रोते रोते खाती है और रोते रोते और खाते खाते बोलती है कि थैंक यू समुराई, मैं इस बोल ऑफ राइस को कभी नहीं भूलूंगी। यामाटो के खाना खाने के बाद वो उस सामुराई से पूछती है कि क्या मैं भी सामुराई बन सकती हूँ, इवन when मुझे भूख लगता है। फिर वो सामुराई अपना स्वॉर्ड निकालता है और यामाटो के चिन्ह को काट देता है। एंड ये सामुराई जो स्वॉर्ड निकालता है ना, इस स्वॉर्ड का ब्लेड ब्लैक ब्लेड रहता है। अब ये परमानेंट ब्लैक ब्लेड है कि टेम्पररी मुझे नहीं पता, बट साला एनमा जैसा दिख रहा है। This samurai is looking like Zoro, लमाओ ज़ोरो का मोस्ट लाइकली बाप उशिमारू है शायद। सामुराई फिर बोलता है कि तुम्हें कोजुकी ओडेन बनना है ना, मैंने तुम्हें बोलते हुए पहले सुना था, उस आदमी को हम भी पसंद करते हैं। यामाटो फिर उस सामुराई से उसका नाम पूछती है, जिसके रिप्लाई में वो सामुराई बोलता है कि एक हारे हुए सामुराई का कोई नाम नहीं होता, कॉल मी नानीगाशी, जिसका मतलब होता है अ सर्टन समवन। यामाटो फिर उनको ओडेन का जर्नल दिखाती है, शायद उसको लॉग बुक बोलते हैं, जो भी बोलते हैं, वो उनको वो बुक दिखाती है जिसमें ओडेन ने अपने जर्नी के बारे में लिखा था और बोलती है कि मैं इसको पढ़ नहीं सकती, क्या आप लोग मुझे इसे पढ़ना सिखा सकते हो। इसको देख के जो बाकी दो सामुराइज थे ना, जो कि ज़ोरो के बाप जैसे दिखने वाला था ना, उसके साथ जो दो सामुराइज थे, वो शौक में आ जाते हैं एंड उनका भी यहाँ पे फेस रिवील होता है। फिर यहाँ पे चारों मिलके ओडेन के जर्नल को पढ़ते हैं। दस दिन का एक छोटा सा टाइम स्किप होता है। यामाटो ज़मीन में कमज़ोर पड़ी हुई होती है। वो ज़ोरो जैसे दिखने वाला सामुराई बोलता है कि यामाटो, तुम्हारा बाप तुम्हें सही में यहाँ पे मरने छोड़ देगा क्या? शायद काइडो ने वो एक हिस्सा भी बंद कर दिया देना, या फिर शायद उसने सिर्फ एक ही बार वो एक हिस्सा दिया था, चूतिया काइडो। सामुराई फिर बोलता है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो तुम वो बैटल देखने के लिए जिंदा ही नहीं रहोगे जिसको ओडेन सामा ने प्रिडिक्ट किया था, जो कि बीस साल बाद होगा। इसका मतलब ये है कि इन्होंने वो जर्नल को दस दिन में पूरा पढ़ लिया। यामाटो फिर मरी हुई हालत में बोलती है कि अगर मैं उस दिन तक जिंदा रह गई तो मैं वानो कुनी के लिए लड़ूंगी, उसके बाद मैं सी में जाएगी और बहुत स्ट्रांग बनेगी। ये सुन के वो सामुराई बोलता है कि ये हुई ना बात, अगर ऐसा है तो हम तुम्हारी हेल्प करेंगे तुम्हें जिंदा रखने के लिए ताकि तुम उस बैटल में लड़ सको। After all twenty years is too long for us. उस ज़ोरो जैसे दिखने वाले सामुराई का पीछे से अपने को व्यू मिलता है एंड ये पक्का उशिमारू है क्योंकि हम इसके पीठ में शिमोत्सुकी का लोगो भी देख सकते हैं। ये बंदे का बॉडी भी ज़ोरो जैसा ही है एंड ये टू स्टाइल यूज़र है क्योंकि उशिमारू ने अपने दोनों हाथों में एक एक स्वॉर्ड पकड़ रखा है। यामाटो इनको बोलती है कि सामुराई सान, अगर आपने ऐसा किया तो फादर आपको, जिसको सुन के उशिमारू बोलता है कि हम लोग यहाँ पे गली के कुत्तों की तरह भूखे नहीं मर सकते। एंड ये बोल के उशिमारू उस केव के ओपनिंग पे रखे जायंट रॉक को अपने स्वॉर्ड से काट देता है एंड बाकी दोनों सामुराइज भी एकदम लड़ने के मूड में दिखते हैं। इस चीज़ को देख के एक काइडो का आदमी ये बोल के चिल्लाता है कि काइडो सामा, समुराइज बाहर आ गए। फ्लैशबैक होता है ख़त्म। यामाटो ये बोलती है काइडो से कि इवन मेरे पास भी ऐसे लोग थे जो मुझ पे बिलीव करते थे, लोग जिन्होंने मुझे एक्सेप्ट किया था। बता मेरे को कि क्यों तूने मेरा फ्रीडम मुझसे छीन लिया, क्यों तूने इस कंट्री का फ्रीडम छीन लिया। जिसको सुन के काइडो बोलता है कि यू ग्रीन हॉर्न, ये दुनिया कुछ सिंपल क्वेश्चन और आंसर से एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। एंड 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 काइडो यहाँ पे अपने कानाबो को कॉन्करर्स हाकी से कोट करता है, लेकिन यहाँ पे यामाटो भी अपने कानाबो को कॉन्करर्स हाकी से कोट करती है एंड बूम, They clash, conquerors haki coating clash, जैसा लूफी और काइडो ने किया था। क्या लग रहा है ये पैनल? यामाटो और काइडो इक्वली क्लैश कर रहे हैं and Kaido is looking dead serious as if वो सच में अपना पूरा पावर लगा रहा है। चैप्टर होता है एंड, नेक्स्ट वीक भी कोई ब्रेक नहीं है। Wow, just wow, a ten on ten chapter. क्या चैप्टर था बे, एकदम सेक्सी। स्टार्टिंग में एक क्विक अपडेट मिला अपने को कि Mugiwaras, heart pirates, kid pirates, samurai अभी एग्जैक्टली क्या कर रहे हैं। सब काइडो के ट्रूप्स को क्लियर करने में बिजी है और उनको जोरो और सांजी के फाइट में घुसने से रोकने में लगे हुए हैं। मुझे नहीं पता सबके पास डेंडन मुशी कैसे आ गया, किसी को पता है तो कमेंट्स में बताओ। फ्रैंकी, ब्रूक, नामी, जिम्बे मस्त उसी से बात कर रहे। रॉबिन अनकॉन्शियस दिखती है अपने को, उसका वो जो भी डीमन वाला फॉर्म था इट इज़ एग्जॉस्टिंग. यामाटो और उशिमारू का पास दिखा अपने को। आई गेस जब यामाटो जोरो से मिलेगी तो वो उसको उसके और उशिमारू के बीच के सिमिलैरिटीज के बारे में बताएगी। एंड तुमने ध्यान दिया, Zoro is actually a replica of Ushimaru. दिखता तो सेम है ही, लेकिन जैसे उशिमारू यहाँ पे बहुत दिनों तक भूखा रहा, सेम वे में जोरो भी स्टार्टिंग में भूखा था। उशिमारू ने जैसे एक बच्चे के लिए भूखा रहा, सेम वे में जोरो ने भी एक बच्चे के लिए भूखा रहा था ना। और उशिमारू के पास एक ब्लैक ब्लेड था। आई थिंक कि ये black blade permanent black blade है, क्योंकि इस पैनल में तुम देख सकते हो कि ये स्वॉर्ड साइड में पड़ा हुआ है एंड ये ब्लैक सा दिख रहा है। लेकिन मैं ये भी सोचता हूँ कि ये परमानेंट ब्लैक ब्लेड उशिमारू ने नहीं किया होगा, क्योंकि अगर उसमें इतना गुदा है कि वो परमानेंट ब्लैक ब्लेड बना सकता है तो वो काइडो से गंदे से हारता नहीं ना। ये भी हो सकता है कि ब्लेड को परमानेंट ब्लैक ब्लेड बनाना इतना हार्ड नहीं है, बस टेक्निक जानना है उस चीज़ को करने के लिए। अब बात करते हैं यामाटो की, जो कि चैप्टर बाय चैप्टर मेरी one of the favourite character बन रही है। यामाटो लूफी जैसे तो काइडो को ट्रूली हर्ट नहीं कर पा रही थी, लेकिन जो लास्ट में यामाटो ने किया ना, उस चीज़ से मुझे ऐसा लगता है कि hybrid Yamato is stronger than base Luffy. मतलब उस लूफी से जो काइडो से कोटिंग करके लड़ रहा था, क्योंकि यामाटो भी अब कोटिंग कर सकती है और इक्वली काइडो से क्लैश भी कर सकती है। लूफी भी इक्वली क्लैश कर रहा था काइडो से, तो इट मीन्स यामाटो और लूफी का अटैक पावर लगभग सेम है, राइट। लेकिन यहाँ पे यामाटो की ड्यूरेबिलिटी लूफी से बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैंने बोला कि hybrid Yamato can maybe defeat base Luffy with high difficulty. Gears वाला लूफी ऑब्वियसली स्ट्रॉन्ग है, बट मैं बेस की बात कर रहा। एंड यामाटो क्लियरली अब स्ट्रॉन्गर है जोरो और सांजी से, वो भी हर चीज़ में। तो अगर यामाटो फ्यूचर में स्ट्रॉ हैट्स ज्वाइन करेगी तो क्या वो जोरो सांजी से पावरफुल रहेगी? यहाँ पे मैं अपना ओपिनियन बताना चाहता हूँ। हाँ, मुझे लगता है कि वानो आर्क में यामाटो जोरो सांजी से स्ट्रॉन्ग रहेगी। नेक्स्ट आर्क में जोरो सांजी यामाटो को सरपास कर देंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि पायरेट किंग के दोनों विंग यामाटो से कम पावरफुल रहे यार। एंड ये तो मान ही लो कि अभी के टाइम पे यामाटो इवन बेस लूफी को सरपास कर दी है। And the way Oda chapters ला रहे हैं, आई थिंक नेक्स्ट चैप्टर के एंड में लूफी स्कल टॉप में पहुंचेगा और ब्रेक।
क्लिफ हैंगर बाजी। वेल, अभी नेक्स्ट वीक तो ब्रेक नहीं है तो मज़ा आएगा नेक्स्ट चैप्टर रीड करने में भी। So guys that is all. I hope कि तुमको वीडियो पसंद आई होगी। खानदानी परंपरा करो, like subscribe bell icon, comments में बताओ तुम्हारा फेवरेट मोमेंट इस चैप्टर का। मुझे तो यामाटो और काइडो का क्लैश बेस्ट लगा। इस वीडियो को लाने में टाइम लगा क्योंकि कल मैं बिजी था, क्योंकि मेरा कल बर्थडे था। हाँ, मैं सत्रह साल का हो गया है, सत्रह साल का लौंडा, और परसों मैं बहुत थक गया था। इंस्टा में you can follow me, description में लिंक मिल जाएगा। एंड अब नेक्स्ट वीडियो में आप सुनने मिलेगी, तो बाय बाय।
さようなら。
お前はもう死んでいる。
君なのかな違うのかな目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しいお願いまで。もうすぐ。